नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे लड़ू गोपाल की छटी कब और कैसे मनाई जानिये इसकी पुराणी कथा कृष्ण छटी बगवार कृष्ण के जनम के छटे दिन मना जाने वाला एक मैत्यपूर्ण हिंदू तोहार है मानेता है कि इसके बिना कृष्ण जनमाष्ट में का तोहार पुरण नहीं माना जाता है यह दिन लोगों के लिए बहुत महत्व रखता है क्योंकि इस दिन कृष्ण के जनम की खुशी के असर और नरजात सीसु को बुरे प्रभावों से बचाने के लिए कई अनुस्टान भी किये जाते हैं इस दिन कड़ी चावल का मुठ्य रूप से भोग लगाया जाता है क्रिश्ण छटी कब है क्रिश्ण छटी जनमाष्ट में कि 6 दिन बाद यानि रविवार 1 सितंबर को मनाए जाएगी इस तोहार का समय हिंदू चंदर कलेंडर प्राधरित है और यह विशेज रूप से उतरबाट के छित्रों में बड़ी सर्था के साथ मनाए जाता है क्रिश्ण छटी कैसे मनाए सनान अनुष्ठान क्रिश्ण छटी के दिन सुबह शुबह लड़ू गोपाल की मूर्ति को सनान कराए यह सनान दूद दही सहत की और गुंगाजल जैसे पवित्र वस्तू से किया जाता है अभिसेग को सुद करने वाला माना जाता है और यह दे मुट्टी को चमकदार और सुंदर पोशाग पहनाते हैं जो एक बच्चे के रूप में बगवान कृष्ण की दिवे सुंदरता और मासुमियत का प्रतिक है इस दिन लड़ू गोपाल को विसे परसाथ चड़ाया जाता है जिसमें कड़ी चावल लड़ू माखन और मिश्र प्रिवार के सद्यश्चों और बगतों के बेच वित्रित क्या जाता है किर्टिन और भजन बगति गीत गाना जिने किर्टन और बजन के रूप में जाना जाता है कृष्ण चटी उत्सव का अभिन अंग है भगत बगवान कृष्ण की स्थूति काने के लिए इकठा होते ह उनके बच्पन की विवी निलाव का वर्णन करते हैं ये किर्टन प्रेम और बगति से वरायक दिवय वाताओं बनाते हैं उपवास ओपरातना कई बगत क्रिशन चटी पर उपवास रखते हैं पूजा करने और लड़ू गपाल को भोग लगाने के बाद ही उसे तोड़ते हैं यह वर्ण बगति का एक रूप है और माना जाता है कि यह परिवार के लिए असिर्वाद और शुरुक्षा लाता है क्रिशन चटी की पुराणी कथा औस हिंदू पूरानी कथा के इंसार फगवान क्रिशन का जनव मुथुरा की जेल में उनके बाद उनके पिता रुक्षित रूप से नंद और श्योदा के देख बाल में रखा गया था नवजात कृषिन को दूस्ट राजाकंस से बचाने के लिए जिसने उन्हें मानने की कसम खाई थी गोकिल के लोगों ने छटी शामोरा सहीत विभिन अनुष्टान किये थे बच्चों की दीवे सब्सक्राइब करते हैं जिसने कृषिन को नुक्सान से बचाया था कृषिन चटी का महतों कर्षिन चटी के वलेक अनुष्ठानी कुछ सब नहीं है बलकि बगवान की सनके जीवन में व्याप्ट दिवे सुरुक्षा और प्रेम है यह बच्चों की भलाई और सुरुक्ष के लिए उनका शुरुआ अंगने का अफसर है क्रिशन चटी बगवान के शुरुआती दिनों का एक सुन्दर उत्सव है और बगतों के लिए बगवान के दिवे बाल रूप से जुबने का समय है अनुष्ठानों प्रात्ना और बगति के मैदम से यह तोहार इसे मनाने वा